हाल ही में एक मीडिया साक्षातकार में, फिल्म निर्माता सूरज बढ़ जात्या ने खुलासा किया कि कैसे उन्होंने सल्मान खान को उनके पहले स्क्रीन टेस्ट में अस्वीकार करने के पांच महीने बाद कास्ट किया। उन्होंने कहा कि उनके पिता निर्देशक बनने के उनके फैसले के बारे में अनिश्चित थे और उन्होंने उन्हें अपने जीवन से प्रेरणा लेने के लिए कहा। आगे बताते हुए, फिल्म निर्माता ने कहा कि जब वो 17 साल के थे तो उन्होंने एक व्यक्ति को यह महसूस करते हुए देखा, वो सही कैमरा कौन जानता था और यह भी जानता था कि सेट कैसा दिखना चाहिए. सूरज ने आगे खुलासा किया कि मैंने प्यार किया कि पटकता लिखने के बाद, कोई भी अभिनेता उनके साथ काम नहीं करना चाहता था और उन्होंने सल्मान खान को कैसे चुना, जिसे उन्होंने अपने पहले स्क्रीन टेस्ट के बाद शुरू में थुकरा दिया था. . फिल्म निर्माता ने आगे कहा कि कोई भी अभिनेता हमारे साथ काम नहीं करना चाहता था और एक दिन वो एक युवक से मिला जिसे हमने उसके पहले ओडिशन के बाद थुकरा दिया था, लेकिन उसके बारे में कुछ था, इसलिए पांच महीने बाद हम उसे बोर्ड पर ले गए, वो शक्स थे सल्मान खान